नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए।
नमस्कार विद्वान साथियों, मैं दुर्गे विश्वकर्मा स्वागत करता हूँ स्टडी फाइव exams में। दोस्तों, यह UTTAR PRADESH VIDHAN SABHA के लिए हिंदी सीरीज का छठा वीडियो है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, हमारे कई पेड ग्रुप चलते हैं, अगर आप उनको लेना चाहते हो तो इन दो नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों देखते हैं आज का पहला प्रश्न हम लोग। स्वजाति का vilom है वह आपको बताना है। विजाति, कुजाति, अजाति या सुजाति। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए विजाति। स्वजाति का जो vilom होता है वह विजाति होता है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए हम लोग देखते हैं अगला प्रश्न लोग। क्रोध का paryayvachi कौन नहीं है वह आपको पहचानना है। कोप, रोष, अमर्ष, चंद्रहास। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी चंद्रहास। चंद्रहास जो है यह क्रोध का paryayvachi ना होकर यह जो है तलवार का paryayvachi होता है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। और अन्य जो तीनों शब्द दिए गए हैं अमर्ष, रोष और कोप जो है यह सभी क्रोध के paryayvachi होते हैं। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। जो शोक करने योग्य ना हो उसके लिए शब्द क्या प्रयोग होगा वह आपको बताना है। शोक, अशोक, शोकाकुल, हर्ष। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी अशोक। जो शोक करने योग्य ना हो उसके लिए जो एक शब्द प्रयोग होता है वह अशोक होता है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। आप लोग सामने चार शब्द दिया गया है, इसमें से आपको पहचानना है कौन सा tadbhav नहीं है। किशन, ओखली, उछाह, अछत। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी अछत। अछत जो शब्द है यह एक tatsam shabd है। अब इसका जो tadbhav रूप होता है वह अच्छत होता है। इसका जो tadbhav रूप होता है वह अच्छत होता है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। shudh vartani shabd पहचानना है। आप लोग चारों शब्दों को पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी अक्षुण्ण है। यह जो शब्द लिखा हुआ है यह shudh vartani का शब्द है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। परिश्रम का vilom क्या होगा वह आपको बताना है। मेहनत, अकार्य, आश्रम, विश्राम। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी विश्राम। परिश्रम का जो vilom होता है वह विश्राम होता है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। जंगल का paryayvachi कौन नहीं है वह आपको पहचानना है। विपिन, रैन, वन, अटवी। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी रैन। रैन जो है वह जंगल का paryayvachi ना होकर यह जो है रात्रि का paryayvachi होता है।
और वहीं पे विपिन, वन और अटवी जो शब्द है यह सभी जंगल के paryayvachi होते हैं। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। जो पिया ना जा सके उसके लिए एक शब्द क्या प्रयोग होगा वह आपको बताना है। अखाद्य, अखंड, शाश्वत, अपेय। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी अपेय है। जो पिया ना जा सके उसके लिए जो एक शब्द प्रयोग होता है वह अपेय होता है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। कौन सा tatsam शब्द आपको पहचानना है? क्रुद्ध, ग्वाला, चौदह, कोस। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए क्रुद्ध। क्रुद्ध जो है यह एक tatsam शब्द है और इसका जो tadbhav रूप होता है वह क्रोधी होता है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। संयोग का vilom क्या होगा वह आपको बताना है। कुयोग, सहयोग, निरोग, वियोग। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी वियोग। संयोग का जो vilom होता है वह वियोग होता है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। षटपद का paryayvachi नहीं है वह आपको बताना है। मधुकर, जल जीवन, भृंग, मधुराज। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी जल जीवन जो है वह षटपद का paryayvachi नहीं है, यह जो है मछली का paryayvachi होता है। और वहीं पे मधुकर, भृंग और मधुराज जो है यह सभी षटपद के paryayvachi होते हैं। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। आप लोग सामने चार शब्द दिया गया है, इसमें से आपको पहचानना कौन सा शब्द वर्तनी का शब्द है। आप लोग चारों शब्दों को पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर है वो option B Ahalya. Option B का जो अहल्या लिखा हुआ है यह शुद्ध वर्तनी का शब्द है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। जिसकी गहराई या था का पता ना लग सके उसके लिए शब्द क्या प्रयोग होता है? उपस्थित, अनुपस्थित, अथा, आकाश। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी अथा। जिसकी गहराई या था का पता ना लग सके उसके लिए जो एक शब्द प्रयोग होता है वह अथा होता है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। मृगेंद्र का paryayvachi नहीं है वह आपको पहचानना है कौन सा नहीं है? मृगराज, शंभु, वनराज, केसरी। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी शंभु। शंभु जो है वह मृगेंद्र का paryayvachi ना होकर यह जो है शिव का paryayvachi होता है। और वहीं पे मृगराज, वनराज और केसरी जो है यह मृगेंद्र के paryayvachi होते हैं। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। आकलन का vilom क्या होगा? विकलन, संकलन, प्राकलन या समाकलन। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए विकलन। आकलन का जो vilom होता है वह विकलन होता है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। tatsam शब्द नहीं है वो आपको बताना कौन सा नहीं है। तुरंत, स्नेह, भगनी, अच्छी।
इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए तुरंत। तुरंत जो शब्द है यह जो है एक tadbhav शब्द है। अन्य जो तीनों शब्द दिए गए स्नेह, भगनी और अच्छ जो है यह सभी tatsam शब्द हैं। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। आप लोग सामने चार वाक्य दिया गया है, इनमें से अशुद्ध वाक्य को पहचानना है। कौन सा एक अशुद्ध वाक्य है? पहला जो वाक्य है, मेरा इससे कोई रिश्ता नहीं है। दूसरा जो वाक्य है, उसने मोती का एक घर खरीदा। तीसरा जो वाक्य है, मेरे घर में केवल मात्र एक चपरासी है। चौथा जो वाक्य है, शत्रु मैदान से भाग खड़ा हुआ। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी, मेरे घर में केवल मात्र एक चपरासी है। ये एक अशुद्ध वाक्य है। इसका जो शुद्ध रूप होगा, मेरे घर में केवल एक चपरासी है। यह जो मात्र शब्द है इसको हटा देने से यह जो वाक्य है वह शुद्ध हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। बगीचा शब्द का paryayvachi कौन नहीं हुआ आपको बताना है। उपवन, निमित्त, वाटिका, निकुंज। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी निमित्त जो शब्द है यह बगीचा बगीचा का paryayvachi ना होकर यह जो है उद्देश्य का paryayvachi होता है। वहीं पे उपवन, वाटिका और निकुंज जो शब्द हैं यह सभी बगीचा के paryayvachi हैं। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। आप लोग सामने चार शब्द दिया गया है, इसमें से आपको पहचानना कौन सा tadbhav शब्द है। भाद्रपद, बैल, भक्त, श्रेष्ठी। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी बैल। बैल जो शब्द है यह एक tadbhav शब्द है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। साधु का vilom क्या होगा वो आपको बताना है। सन्यासिनी, साध्वी, साधुनी या असाधु। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी असाधु। साधु का जो vilom होता है वह असाधु होता है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। शुद्ध वाक्य है, आपको पहचानना है। चार वाक्य दिया गया है, इसमें से कौन सा वाक्य जो है शुद्ध है। पहला जो वाक्य है, गोदान प्रेमचंद की एक श्रेष्ठ उपन्यास है। दूसरा जो वाक्य है, उसका प्राण निकल चुका है। तीसरा वाक्य है, शरणागत व्यक्ति की रक्षा करना भारतीय संस्कृति का प्रसिद्ध गुण है। चौथा जो वाक्य है, मैं मेरी कलम से लिखता हूँ। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी, शरणागत व्यक्ति की रक्षा करना भारतीय संस्कृति का एक प्रसिद्ध गुण है। यह एक शुद्ध वाक्य है। अन्य वाक्यों में जो त्रुटियां उनको आप लोग देख लीजिए। यहाँ पे जो होगा, गोदान प्रेमचंद की एक श्रेष्ठ उपन्यास है। इसका जो शुद्ध स्वरूप होगा गोदान प्रेमचंद का, यहाँ पे की ना होगा, यहाँ पे का होगा, प्रेमचंद का एक श्रेष्ठ उपन्यास है। इसी प्रकार से अगला जो वाक्य है, उसका प्राण निकल चुका है। तो प्राण जो है यह एक बहुवचन होता है, तो इसके लिए जो है उसके प्राण निकल चुके हैं, इसका शुद्ध रूप होगा उसके प्राण निकल चुके हैं।
इसी प्रकार से अगला जो वाक्य है, मैं मेरी कलम से लिखता हूँ। तो इसका जो शुद्ध स्वरूप होगा, मैं अपनी कलम से लिखता हूँ। मैं अपनी कलम से लिखता हूँ। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि विधान परिषद का पेपर आप लोगों में कौन कौन लोगों ने दिया है। आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। तत्सम शब्द नहीं है, वह आपको पहचानना है। अष्टादश, श्यामल, श्वशुर, साखी। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी, साखी जो शब्द है यह एक tadbhav शब्द है और इसका जो तत्सम रूप होता है वह साक्षी होता है। और वहीं पे अष्टादश, श्यामल और श्वशुर जो शब्द है यह सभी तत्सम शब्द हैं। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। निम्न में कौन सा vilom युग्म जो है त्रुटिपूर्ण हुआ आपको बताना है। उन्नत, अवगत, उपेक्ष, अपेक्षा उपेक्षा, अग्रज, अनुज, आदान प्रदान। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए, उन्नत अवगत जो है यह एक जो युग्म है यह vilom त्रुटिपूर्ण है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। आप लोगों के सामने चार वाक्य दिया गया है, इनमें से पहचानना है कौन सा अशुद्ध वाक्य है। पहला जो वाक्य है, मैं किताब पढ़कर ही उठूंगा। दूसरा जो वाक्य है, यह वही लड़की है इसको इनाम मिला था। तीसरा जो वाक्य है, मुझे उस प्रश्न का उत्तर नहीं आता। चौथा जो वाक्य है, किसी लड़के को आवाज़ दो। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी, यह वही लड़की है इसको इनाम मिला था। तो इसका जो शुद्ध स्वरूप होगा, यह वही लड़की है जिसको इनाम मिला था, तब जाके यह जो वाक्य है वह शुद्ध होगा। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। जो बीत चुका है उसके लिए शब्द क्या प्रयोग होता है? वर्तमान, अतीत, भविष्य, समाप्त। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी अतीत। जो बीत चुका है उसके लिए शब्द जो प्रयोग होता है वह अतीत होता है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। जो कभी नहीं मरता है उसके लिए शब्द क्या प्रयोग होता है? अमर्त्य, अनुरक्त, अनवरत या अमृत। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए अमर्त्य। जो कभी नहीं मरता है उसके लिए जो एक शब्द प्रयोग होता है वह अमर्त्य होता है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। आप लोगों के सामने चार वाक्य दिया गया है, इनमें से एक वाक्य जो है शुद्ध है उसको पहचानना आपको। पहला जो वाक्य है, अमित के एक बेटा है। दूसरा जो वाक्य है, ये पत्र किसने लिखा है। तीसरा जो वाक्य है, पेड़ में पत्ते गिर रहे हैं। चौथा जो वाक्य है, आप यहाँ बैठो। इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी, ये पत्र किसने लिखा है। यह जो वाक्य है यह शुद्ध वाक्य है। अन्य वाक्यों में जो त्रुटियां उनको आप लोग देख लीजिए। अमित के एक बेटा है, इसका जो शुद्ध स्वरूप होगा अमित का एक बेटा है, तब जाके यह जो वाक्य है वह शुद्ध हो जाएगा। अगला जो वाक्य है, पेड़ में पत्ते गिर रहे हैं, इसका जो शुद्ध रूप होगा पेड़ से पत्ते गिर रहे हैं। इसी प्रकार से अगला जो वाक्य है, आप यहाँ बैठो, इसका जो शुद्ध स्वरूप होगा, आप यहाँ बैठिए। इस प्रश्न का जो उत्तर होगा ऑप्शन बी सही है। आज देखते हैं अगला प्रश्न लोग। धरती और आकाश के बीच के स्थान के लिए एक शब्द क्या प्रयोग होता है? अंतरिक्ष, उपग्रह, ग्रह, पाताल। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए अंतरिक्ष। आकाश और धरती के बीच के जो स्थान होता है उसे अंतरिक्ष कहा जाता है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आज देखते हैं अगला प्रश्न लोग। गंगा का paryayvachi कौन नहीं है वो आपको पहचानना है। सुरसरी, कौमुदी, मंदाकिनी, विष्णुपदी। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी कौमुदी। कौमुदी जो है गंगा का paryayvachi ना होकर ये चांदनी का paryayvachi होता है। और अन्य जो शब्द दिए गए हैं सुरसरी, मंदाकिनी और विष्णुपदी जो है यह सभी गंगा के paryayvachi होते हैं। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आज देते हैं अगला प्रश्न लोग। तत्सम शब्द नहीं वह आपको पहचानना है। चार शब्द दिए गए हैं, उज्ज्वल, कुपुत्र, आज, कुटुंब। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी आज। आज जो शब्द है यह एक tadbhav शब्द है और वहीं पे जो है उज्ज्वल, कुपुत्र और कुटुंब जो शब्द है यह सभी tatsam शब्द हैं। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आज देखते हैं अगला प्रश्न लोग। बिना वेतन काम करने वाले के लिए शब्द क्या प्रयोग होता है वह आपको बताना है। वैतनिक, अवैतनिक, ठलुआ, अतियुक्ति। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी अवैतनिक। बिना वेतन काम करने वाले के लिए जो एक शब्द प्रयोग होता है वह अवैतनिक होता है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। जिसमें सामर्थ्य ना हो उसके लिए शब्द क्या प्रयोग होता है वह आपको बताना है। निरर्थक, असंभव, असमर्थ, अवसंभावी। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी असमर्थ। जिसमें सामर्थ्य ना हो उसके लिए जो एक शब्द प्रयोग होता है वह असमर्थ्य होता है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। कृष्ण का paryayvachi कौन नहीं है वो आपको बताना है। वागीश, माधव, गोपीनाथ, वासुदेव। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए वागीश। वागीश जो है वह कृष्ण का paryayvachi ना होकर यह जो है सरस्वती का paryayvachi होता है। और वहीं पे जो अन्य शब्द हैं माधव, गोपीनाथ और वासुदेव जो है यह सभी कृष्ण के paryayvachi होते हैं। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। जिसके लिए कोई बाधा या रोक टोक ना हो उसके लिए शब्द क्या प्रयोग होता है? अबाध, निषेध, अकाट्य, अवध्य। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए अबाध। जिसके लिए कोई बाधा या रोक टोक ना हो उसके लिए जो एक शब्द प्रयोग होता है वह अबाध होता है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। तीक्ष्ण का vilom क्या होगा वो आपको बताना है। तेज, प्रखर, मंद, क्षीण।
तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी मंद। तीक्ष्ण का जो vilom होता है वह मंद होता है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। tadbhav शब्द है वो आपको पहचानना है। छिद्र, जव, पुरुषार्थ, वत्स। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी जव। जव जो है ये एक tadbhav शब्द है। अब इसका जो तत्सम रूप होता है वह यव होता है। और अन्य जो शब्द हैं छिद्र, पुरुषार्थ और वत्स जो है यह सभी तत्सम शब्द है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। जो नया आया हुआ उसके लिए एक शब्द क्या प्रयोग होता है? नूतन, नवांगतुक, अभेद्य, अछूत। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी नवागंतुक जो है प्रयोग होता है, जो नया आया हुआ उसके लिए एक शब्द प्रयोग के रूप में। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। शुद्ध वर्तनी आपको पहचानना है। आप लोग सामने चार शब्द दिया गया है, आप लोग चारों शब्दों को पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए सांकृत्यायन जो शब्द लिखा हुआ ऑप्शन ए का, यह शुद्ध वर्तनी का शब्द है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। पत्नी का paryayvachi कौन नहीं वो आपको पहचानना है। भार्या, सुधी, दारा, वामा। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी सुधी। सुधी जो शब्द है यह पत्नी का paryayvachi ना होकर यह जो है पंडित का paryayvachi होता है। अन्य जो शब्द दिए गए भार्या, दारा और वामा जो है यह सभी यह सभी जो है पत्नी के paryayvachi होते हैं। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। tadbhav शब्द है वो आपको पहचानना है। शब्द, सपना, सौभाग्य और मनुष्य। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी सपना जो शब्द है यह एक tadbhav शब्द है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। शुक्ल का vilom क्या होगा वो आपको बताना है। कृष्ण, काला, श्यामल, असित। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए कृष्ण। शुक्ल का जो vilom होता है वह कृष्ण होता है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। पुरुष जो अभिनय करता हो उसके लिए एक शब्द क्या प्रयोग होता है? अभिनेत्री, निर्देशक, अभिनेता, चित्रकार। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी अभिनेता। पुरुष जो अभिनय करता हो उसके लिए एक शब्द जो प्रयोग होता है वह अभिनेता होता है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। चार शब्द दिए गए हैं, आपको पहचानना इसमें कौन सा शब्द जो है tadbhav है। अक्षोभ, उछाह, कैवर्त, ग्राम। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी उछाह जो शब्द है यह एक tadbhav शब्द है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग।
आप लोगों के सामने चार वाक्य दिया गया है, इसमें से आपको बताना है कौन सा वाक्य जो शुद्ध है। पहला जो वाक्य है, माला घुमाने से नहीं मन निर्मल होने से परमात्मा मिलता है। दूसरा जो वाक्य है, वह कहे थे आपने नहीं सुना। तीसरा जो वाक्य है, केवल चार रुपये मात्र दीजिए। चौथा जो वाक्य है, आप हस्ताक्षर कर दें। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी, आप हस्ताक्षर कर दें, यह एक शुद्ध वाक्य है। अन्य वाक्यों में त्रुटियां जो हैं उनको आप लोग देख लीजिए। पहला जो वाक्य है, माला घुमाने से नहीं मन निर्मल होने से परमात्मा मिलता है, परमात्मा मिलता है। इसका जो शुद्ध स्वरूप होगा, माला फेरने से। यहाँ जो घुमाना वर्ड लिखा है इसको हटाकर यहाँ फेरने लिखना होगा, तो यह जो वाक्य है यह शुद्ध होगा। अगला जो वाक्य है, वह कहे थे आपने नहीं सुना। इसका जो शुद्ध स्वरूप होगा, उसने कहा था आपने नहीं सुना। यहाँ पे वह हटाकर आपको उसने लिखना होगा। इसी प्रकार से केवल चार रुपये मात्र दीजिए, मात्र दीजिए, इसका जो शुद्ध स्वरूप होगा केवल चार रुपये दीजिए, इसका शुद्ध स्वरूप होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न हम लोग। जिसका कोई नाथ ना हो उसके लिए शब्द क्या प्रयोग होता है? शिरोमणि, नाथ, अनाथ या अद्वितीय। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी अनाथ। जिसका कोई नाथ ना हो उसके लिए एक शब्द जो प्रयोग होता है वह अनाथ होता है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। आप लोग सामने चार शब्द दिया गया है, इसमें से आपको पहचानना कौन सा शुद्ध वर्तनी का शब्द है। आप लोग चारों शब्दों को पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए दुर्धर्ष। ऑप्शन ए का जो लिखा हुआ दुर्धर्ष है यह शुद्ध वर्तनी का शब्द है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आज देखते हैं अगला प्रश्न लोग। विस्तार का vilom क्या होगा? छोटा, लघु, संक्षेप या वृहद। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी संक्षेप। विस्तार का जो vilom होता है वह संक्षेप होगा। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आज देखते हैं अगला प्रश्न लोग। शुद्ध वर्तनी आपको पहचानना है, इसमें से कौन सा जो शब्द है वह शुद्ध वर्तनी का है। आप लोग चारों शब्दों को पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी समुज्ज्वल। यह जो शब्द लिखा हुआ है यह शुद्ध वर्तनी का शब्द है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। चिरंतन का vilom क्या होगा वो आपको बताना है। अनश्वर, नश्वर, शाश्वत, अंत। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी नश्वर। चिरंतन का जो vilom होता है वह नश्वर होता है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। आप लोग सामने चार शब्द दिया गया है, इसमें से आपको पहचानना है कौन सा tatsam shabd नहीं है। कोकिल, अष्टादश, क्षार, गवैया। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी गवैया जो शब्द है यह एक tadbhav shabd है और इसका जो tatsam रूप होगा वह गायक होगा। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो आप लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।